नमस्कार, SinceIndependence न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रशंसा और आप देख रहे हैं TRENDING TODAY। तो आज सोशल मीडिया पर जो विषय या टॉपिक सबसे अधिक ट्रेंडिंग में है, उनमें सबसे पहला है लॉरेंस बिश्नोई। जी हां, खालिस्तानी टाइगर फोर्स केटीएफ के आतंकी हरदीप निज्जर के कत्ल को लेकर Bharat कनाडा तनाव के बीच कनाडा में Bharat के ए कैटेगरी गैंगस्टर सुखदूल सिंह गिल उर्फ सुक्खा दुनेके का कत्ल कर दिया गया है। लॉरेंस गैंग ने गैंगस्टर सुक्खा दुनेके के कत्ल की जिम्मेदारी ली है। लॉरेंस गैंग ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा, हाँ जी सत श्री अकाल, राम राम सारियानु। ये सुक्खा दुनेके जो बम्बीहा ग्रुप का इंचार्ज बना फिरता था, उसका मर्डर हुआ है कनाडा की विनिपेग सिटी में। उसकी जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप लेता है। इस हीरोइन एडिक्टेड नशेड़ी ने सिर्फ अपने नशे को पूरा करने के लिए और पैसों के लिए बहुत घर उजाड़े थे, जिसके बाद सोशल मीडिया पर हैशटैग लॉरेंस बिश्नोई ट्रेंड करने लग गया। आज का सोशल मीडिया का अगला ट्रेंड है राजा बाबू। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ट्रक ड्राइवरों और मैकेनिकों के बाद अब कूलियों से रूबरू हुए हैं। राहुल गांधी ने दिल्ली के आनंद विहार आईएसबीटी का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने कूलियों से बातचीत की और उनकी वर्दी पहनकर सामान भी उठाया। इस दौरान राहुल गांधी कूलियों द्वारा पहने जाने वाली लाल रंग की शर्ट भी पहने हुए नजर आए। कांग्रेस ने इसे राहुल गांधी की Bharat जोड़ो यात्रा बताया है। कांग्रेस ने ट्वीट किया, राहुल गांधी जी आज दिल्ली के आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर कूली साथियों से मिले। आज का सोशल मीडिया का अगला ट्रेंड है पुलिसमैन। झांसी के रेलवे कोर्ट में दो दिन पहले पेशी पर ले जाने के दौरान भागने वाले तीन कैदियों का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। सीसीटीवी में देखा जा सकता है कि पुलिस वैन खड़ी है, लेकिन उसके आसपास एक भी पुलिसकर्मी मौजूद नहीं है और ना ही वैन की कुंडी बंद है। तीन कैदी बड़े आराम से वैन का दरवाजा खोलकर नीचे उतरते ही भाग जाते हैं। इस मामले में जीआरपी के तीन दरोगा, चार मुख्य आरक्षी और आरक्षी समेत ग्यारह लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। आज का सोशल मीडिया का अगला ट्रेंड है jpnadda. Bharatiya Janata party के अध्यक्ष jpnadda ने गुरुवार को कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के बयान पर करारा जवाब दिया। राहुल गांधी ने बुधवार को संसद में कहा था कि Bharat सरकार में नब्बे सेक्रेटरी हैं और उनमें मात्र तीन ओबीसी से हैं। राहुल गांधी ने पूछा था कि सरकार में कितने सेक्रेटरी ओबीसी हैं। आज राज्यसभा में jpnadda ने उसी बयान पर पूछा कि दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार चौदह तक कितने सेक्रेटरी ओबीसी थे। उन्होंने कहा कि नेता को तो नेता ही रहना पड़ेगा, कोई ट्यूटर से काम नहीं करेगा। आज का सोशल मीडिया का अगला ट्रेंड है StatueOfOneness। तीर्थ नगरी ओमकारेश्वर में जगत गुरु आदि शंकराचार्य की एक सौ आठ फीट ऊंची प्रतिमा StatueOfOneness का अनावरण आज सीएम शिवराज सिंह चौहान के हाथों हुआ।
यह पूरी दुनिया में शंकराचार्य की सबसे ऊंची प्रतिमा है। नर्मदा किनारे देश का चतुर्थ ज्योतिर्लिंग ओमकारेश्वर शंकराचार्य की दीक्षा स्थली है, जहां वे अपने गुरु गोविंद भगवत पाद से मिले और वहीं चार वर्ष रहकर उन्होंने विद्या अध्ययन किया। तो ये थे आज के सबसे हॉट पांच ट्रेंड। कल शाम फिर मिलेंगे कल के ट्रेंड्स के साथ। आप देखते रहिए TRENDING TODAY और बने रहिए SinceIndependence के साथ। नमस्कार।